Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में आप Susten 100 mg tablet के बारे में जानेंगे कि इस टैबलेट के क्या क्या यूजेस होते हैं, इस टैबलेट को यूज़ करने के बाद आपको क्या पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं और किस कंडीशन में डॉक्टर आपको इस टैबलेट का प्रिस्क्रिप्शन करते हैं और इसके साथ ही इस टैबलेट को लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। सो, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और प्लीज़ मैं आपसे इतना ही कहूँगी कि प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वेल नोटिफिकेशन ज़रूर एक्टिव कर दें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और मैं जो भी एक आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करती हूँ उनकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे और आप जानकारी लेते रहें। तो फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Susten 100 mg tablet के बारे में आज मैं आपको फुल रिव्यू देने जा रही हूँ। देखिए मेनली ये जो टैबलेट्स होती है ये एक hormones replacement therapy के रूप में डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करते हैं और अगर आप इनफर्टिलिटी फेस कर रहे होते हैं। अब ये hormones replacement therapy के रूप में आपको क्यों प्रेस्क्राइब की जाती है? अगर आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलर नहीं है, आपको पीरियड रेगुलर नहीं हो रहे हैं, आप प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं, फिर भी अगर आपको कंसीव नहीं हो रहा है तो इसके पीछे एक रीज़न होता है कि आपके हॉर्मोन्स इम्बैलेंस हो गए होते हैं, आपके हॉर्मोन्स बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए होते हैं, जिस कारण से आपको कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है। इसके साथ ही आपके मेंसेस रेगुलर नहीं होते हैं, क्योंकि जो नेचुरल फीमेल सेक्स हार्मोन होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, ये आपकी बॉडी में प्रोड्यूस नहीं होते हैं। जितने अमाउंट में इनको प्रोड्यूस होना चाहिए उतने अमाउंट में ये प्रोड्यूस नहीं होते हैं। इस कारण से आपको हॉर्मोन्स इम्बैलेंस हो जाता है और जब हॉर्मोन्स इम्बैलेंस हो जाता है तो आपकी ओवरीज में प्रॉपर एग नहीं बनते हैं। जब एग ही नहीं बनेंगे तो आपको पीरियड आपके डिस्टर्ब हो जाते हैं। पीरियड डिस्टर्ब हो जाएंगे, आपको एग नहीं बनेंगे तो आपको ovulation कहाँ से होगा? आपको ovulation नहीं होता है और जब ovulation नहीं होता है तो आपको प्रेगनेंसी कैसे कंसीव होगी? सारी कड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। तो जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपको Susten 100 mg tablet देते हैं hormones replacement therapy के रूप में, कि जो आपकी बॉडी में हॉर्मोन्स का लेवल बिगड़ गया है, आपके जो हॉर्मोन्स इम्बैलेंस हो गए हैं, तो वो हॉर्मोन्स सारे आपके प्रॉपर तरीके से प्रोड्यूस होने लगे और आपको सबसे पहले आपका जो मेंसेस है वो रेगुलर हो, क्योंकि हर एक महिला का एक नेचुरल प्रोसेस होता है मेंसेस रेगुलर होना। अगर आपके पीरियड रेगुलर हो रहे हैं, डेट टू डेट हो रहे हैं, टाइम टू टाइम हो रहे हैं, तो आपकी बॉडी में ज़्यादा कुछ समस्या नहीं है। लेकिन बहुत सी महिलाओं को ऐसा होता है कि जब तक वो मेडिसिन्स नहीं लेती उनको मेंसेस आते ही नहीं हैं। इसके साथ साथ बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो कि एबनॉर्मल उनको पेन होता है, एबनॉर्मल पीरियड होते हैं। अगर वो PCOD या PCOS जैसी प्रॉब्लम को फेस कर रही हैं, उनको PCOD हो गया है, PCOS जैसी कुछ समस्याएं हो गई हैं, ये समस्या भी हार्मोन्स डिस्टर्बेंस की वजह से ही होती है। तो PCOD और PCOS की जो कंडीशन होती है इसमें पीरियड आपके रेगुलर होते ही नहीं हैं, या तो बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है या बहुत स्कैंटी, बहुत कम ब्लीडिंग होती है, बहुत कम पीरियड आते हैं। इनफैक्ट मैंने बहुत से महिलाओं में ये भी देखा है कि उनको तीन तीन चार चार महीने तक पीरियड आते ही नहीं हैं, और अगर आते हैं तो बहुत स्कैंटी होते हैं। एक मेरे कांटेक्ट में थी, उनको तो छः छः महीने तक पीरियड नहीं आते थे। तो जब ये सारी कंडीशन आपके अंदर होती हैं तो डॉक्टर आपका एक ब्लड का चेकअप करवाते हैं। ब्लड के चेकअप करवाने के बाद आपके हार्मोन्स का लेवल क्या चल रहा है ये पता चल जाता है, और जो एक सोनोग्राफी करवाते हैं उससे आपके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनके बारे में पता चल जाता है कि सिस्ट हैं या अदर कोई कॉम्प्लिकेशंस हैं। तो Susten 100 M G tablet को आपके हार्मोन्स को रिप्लेस करने के लिए दिया जाता है। जिन महिलाओं के पीरियड रुक चुके हैं, पूरी तरीके से स्टॉप हो गए हैं और जबकि उनकी एज नहीं है, एज से पहले ही अगर वो मेनोपॉज में पहुंच गई हैं तो भी डॉक्टर आपको ये टैबलेट प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि जो फीमेल सेक्स Hormone होते हैं वो महिलाओं के पीरियड को रेगुलेट करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट Hormone होते हैं। मैंने आपको अभी बताया जो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन Hormone है ये एक नेचुरल फीमेल सेक्स Hormone होते हैं। अगर इनका लेवल बिगड़ जाता है तो महिलाओं की जो नेचुरल प्रोसेस होती है वो बिगड़ जाती है। और हार्मोन्स रेगुलर आपके नहीं होते हैं, प्रॉपर प्रोड्यूस नहीं हो रहे होते हैं तो आपके एग नहीं बनते हैं। और आप सभी जानते हैं कि हर महीने आपकी ओवरी से एग रिलीज़ होते हैं। अगर आपको एग रिलीज़ नहीं होंगे तो आपको ovulation नहीं होगा, तो उसके लिए आपका पीरियड रेगुलर होना बहुत ज़रूरी है। तो Susten 100 एम जी से आपके पीरियड रेगुलेट होते हैं। इसके साथ साथ ovulation होता है। जो महिलाएं ovulation की वजह से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रही हैं उनको भी बहुत अच्छी इससे हेल्प मिलती है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में थोड़ा सा एक बात और मेरी ध्यान दीजिएगा कि अगर आप लोग इस टैबलेट को यूज़ कर रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से सजेशन ज़रूर ले लें, डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करवा लें, क्योंकि सभी महिलाओं के अपने अलग-अलग सिम्टम्स होते हैं, इसलिए उनको अलग-अलग मेडिसिन्स दी जाती हैं। कुछ महिलाओं को हल्की-फुल्की प्रॉब्लम्स होती है तो उनको लेट्रोजोल दे दी जाती है, या लेट्रोजोल टैबलेट्स के बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, उनको वो टैबलेट दे दी जाती है जिससे उनके एग बनने लगते हैं और वो कंसीव कर जाती हैं। लेकिन बहुत सी महिलाओं को बहुत सारे हार्मोन्स उसके उनके डिस्टर्ब हो जाते हैं, जिस कारण से उनको hormones replacement therapy उनकी की जाती है, उनको ये टैबलेट दी जाती हैं जिस कारण से उनकी सारे हार्मोन्स रेगुलर हो जाएं, सारे हार्मोन्स प्रॉपर तरह से प्रोड्यूस होने लगे और वो कंसीव कर पाएँ। इसके साथ ही इसके जो मेडिसिन्स के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो मैं आपको थोड़ा आगे बताऊंगी वीडियो में। सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि ये जो टैबलेट्स होती है ये फीमेल इनफर्टिलिटी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देती है। ये आपके प्रेगनेंसी कंसीव करने के बहुत ज़्यादा चांस बढ़ा देती है और इसके साथ साथ आपके जो हार्मोन्स होते हैं जो मैंने अभी बताया, मैं फिर से उसको रिपीट करूंगी, जो प्रोजेस्टेरोन और हार्मोन्स, जो दो नेचुरल हार्मोन्स होते हैं महिलाओं के, इनको भी रेगुलेट करती है। और इसके साथ साथ अगर आपकी वेजाइना में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रह रही है तो उसको भी ठीक करती है। फीमेल इनफर्टिलिटी को ये पूरी तरीके से ख़त्म करती है क्योंकि मेंस्ट्रुअल आपका रेगुलर होता है, आपका ovulation होता है, इसके साथ साथ ही आपको एग भी बनते हैं और एक हेल्दी एग बनते हैं, अच्छे एग बनते हैं, जिस कारण से आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में हेल्प मिलती है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स इसका एक सबसे अच्छा जो हेल्प इससे मिलती है वो होता है आपकी जो एंडोमेट्रियम लाइन होती है, यूट्रस लाइनिंग होती है, उसको भी मेंटेन करती है। कंसीव करने के लिए जितनी एक स्टैंडर्ड एंडोमेट्रियम की थिकनेस को चाहिए ये उसको भी मेंटेन करती है, क्योंकि अगर आपकी एंडोमेट्रियम लाइन बहुत ज़्यादा थिन होगी तो भी आप कंसीव नहीं कर पाएंगे। जब आपकी एंडोमेट्रियम लाइन की थिकनेस को भी ये बढ़ाती है जितनी एक कंसीव करने के लिए चाहिए होती है, तो उससे आपकी एक सक्सेसफुल प्रेगनेंसी के बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं। लेकिन आपको मैं फिर से ये कहूँगी कि इस टैबलेट को जब भी यूज़ करें तो डॉक्टर से कंसल्टेशन के बाद ही यूज़ करें। इस टैबलेट को यूज़ करने के बाद एक इफ़ेक्टिव प्रेगनेंसी आपको होती है, एक प्रेगनेंसी अच्छे से आपको कंसीव होती है, आपके पीरियड भी बहुत अच्छे से रेगुलर होते हैं और प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए एक स्टैंडर्ड पीरियड आपके मेंटेन हो जाते हैं। अगर मैं इसके इसके बहुत सारे जो अल्टरनेटिव ब्रांड होते हैं, बहुत सारे ब्रांड आते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं आज आपसे इस बारे में susten 100 के बारे में ही बात करूँगी। अगर आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे बहुत एबनॉर्मल वेजाइनल ब्लीडिंग हो रही है, वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा है, मूड स्विंग हो रहा है, इचिंग हो रही है, आपको सफोकेशन सा हो रहा है, अगर थोड़ी थोड़ी में घबराहट होती है, इरिटेशन होता है, तो नॉर्मल सी बात है। लेकिन लेकिन अगर इनमें से कुछ ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होती है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, तुरंत उनको बताएं और आप सही treatment लें। इसके साथ ही फ्रेंड्स एक बात आप और ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इस टैबलेट को लें तो हमेशा खाना खाने के बाद ही लें और सेम टाइम एवरी डे आपको इस टैबलेट को सेम टाइम लेना है, जिस तरह से डॉक्टर ने आपको बताया है उस तरह से लेना है।
और आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें और जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आती रहूँ।